સ્વાગત છે મિત્રો તમારું ફરી એક વખત એક વખત આપણો ग्रामर का important point the introduction of verb यानी कि रूप परिचय in which we are seeing अभ्यास थ्री क्रियापदानी which is given at page number 97 and 98 99 and up to 106 it is start from 97 and ends at 106 so let we see in the previous video we have learned the parasmaipad pratyay and atmanepadi pratyay in the present tense. And using those pratyayas we have made the verbs. And the verbs here ready-made table is there. Pathami pathavah pathamah पठसि पठथः पठथ पठति पठतः पठन्ति। अब हमारा जो क्वेश्चन था चैप्टर नंबर दो के अंदर, इसमें क्वेश्चन नंबर फोर था। मैंने आपको बताया था कि किसी भी रूप का परिचय देने के लिए हमें पांच बाबतों का ध्यान, ज्ञान होना आवश्यक है। कौन कौन सी पांच बाबत? धातु रूप, यानी धातु रूट फॉर्म, उसके बाद टेंस, एक कौन सा टेंस है, उसके बाद पदम, उसके बाद पुरुष यानी पर्सन, और लास्ट वन है वचनम। वापस मैं रिपीट करता हूं, धातु रूप, कालः, पदम, पुरुष एंड वचनम। उन पांचों बाबतों का उपयोग करते हुए आज हम यहाँ पे उत्तम पुरुष, इसमें पठामी वर्ब है, देखिए इसको समझा रहे कि यहाँ पर मुझे इस रूप को समझाना है, तो कैसे मैं समझाऊंगा। पहले हमें धातु रूप, यानी कि आप वर्ब में से बेसिक सफिक्स एंड सफिक्स यानी कि विकरण प्रत्यय और मूल प्रत्यय, इसको आप हटाएंगे तो आपको मिलेगा रूट फॉर्म। तो यहाँ मैं हटाता हूं तो मुझे मिलता है पठ। पठामी जो वर्ब है उसमें से मैं आमी को हटा रहा हूं, आ को भी हटा रहा हूं, मी को भी हटा रहा हूं, ठीक है। आ हमारा विकरण प्रत्यय है, मी हमारा मूल प्रत्यय है। इन दोनों को मैं हटाऊंगा तो मुझे मिलेगा पठ, यानी मुझे मेरा पहला पॉइंट मिला, धातु रूप पठ मिला, ठीक है। अब मेरा दूसरा पॉइंट टेंस है। तो आपको पता है कि जो मी वह मह सी थह थ ती तह अंति, ई वह महे से इथे द्वे ते इते अंते, ये दोनों टेबल जो हमने पहले वीडियो में देखे वो हम प्रेजेंट टेंस में ही उपयोग करते हैं। तो इसका टेंस है प्रेजेंट टेंस। पठामी रूप का टेंस क्या है? Present tense. Point number two हमारा क्लियर हुआ। अब पदम, आपको बेसिक सफिक्स यानी मूल सफिक्स जो यहाँ मी है, इससे पता चलता है कि ये परस्मै पद है। दो प्रकार के प्रत्यय होते हैं, परस्मै पद जो वर्तमान काल में है मी वह मह, सी थह थ, ती तह अंति, ठीक है, ये परस्मै पद है। आत्मनेपद के कौन से है? ई वहे महे, से इथे द्वे, ते इते अंते, ये आत्मनेपद। यानी कि जब भी हम आत्मनेपद का उपयोग करते हैं तो हम उस पॉइंट में लिखेंगे आत्मनेपद, और परस्मै पद के प्रत्यय उपयोग करते हैं तो पदम में लिखेंगे हम परस्मै पद। तो यहाँ हमारा पॉइंट नंबर तीन क्लियर क्लियर हुआ। वापस मैं रिपीट करता हूँ, पठ धातु, टेंस के अंदर प्रेजेंट टेंस, पद के अंदर परस्मै पद, हम इसी रूप को अभी समझ रहे हैं। अब हमारा पॉइंट नंबर थ्री यानी कि पुरुष। पुरुष यहाँ कौन सा है? उत्तम पुरुष है, क्योंकि हमने उत्तम पुरुष का मूल प्रत्यय लगाया है, ठीक है। और अब हमारा पॉइंट नंबर फाइव यानी कि वचन। तो यहाँ कौन सा वचन है? एक वचन, क्योंकि जो मी प्रत्यय है हम उत्तम पुरुष एक वचन के अंदर उसका उपयोग करते हैं। तो कुछ वापस आंसर ऐसा हुआ, पॉइंट नंबर एक, पठ धातु, प्रेजेंट टेंस, परस्मै पद, उत्तम पुरुष, एक वचन। I do repeat again, पठ धातु, वर्तमान काल यानी लट लकार। यहाँ लिखा है लट लकार, हम लट लकार का ही उपयोग करते हैं। देखो यहाँ लिखा है कालह ऑब्लिक लकारह यानी लट लकार, उसमें हमें बहुत टेंशन लेने की जरूरत नहीं, सिर्फ टेंस ध्यान रखना है। तो पठ धातु, वर्तमान काल, परस्मै पद, उत्तम पुरुष, एक वचन। पॉइंट नंबर दो पर जाते हैं, पठावह। इस रूप को मुझे उसका परिचय देना है। तो अब परिचय देना बहुत ही आसान हो गया। पहले हम धातु रूप निकालते हैं, तो पठ धातु रूप है, उसके बाद उसका टेंस है तो क्या प्रेजेंट टेंस, क्योंकि वह से हमें पता चल जाता है कि यह प्रत्यय हम प्रेजेंट टेंस में ही उपयोग करते हैं, तो उसका टेंस है प्रेजेंट। उसके बाद पद, तो परस्मै पद, क्योंकि मी वह मह सी थ थ ती थ अंति, वह हम परस्मै पद में उपयोग करते हैं। पुरुष कौन सा है, तो ये उत्तम पुरुष है। टेबल इसीलिए आपके सामने रखा है ताकि आपको समझ में आए। और उसका वचन कौन सा है कि द्विवचन। तो कुछ ऐसे हुआ, पठ धातु, वर्तमान काल, परस्मै पद, उत्तम पुरुष, द्विवचन। नेक्स्ट में हम जाते हैं पठामह। तो अब आपको भी फटोफट आना चाहिए। पठ धातु, वर्तमान काल, परस्मै पद, उत्तम पुरुष, बहुवचन। इसी तरह से मुझे पठती रूप समझाना है तो मैं कहूँगा पठ धातु, वर्तमान काल, परस्मै पद, अन्य पुरुष, एक वचन। अन्य पुरुष यहाँ से आपको पता चल जाता है कौन सा वचन है, वो इधर से पता चलता है। पॉइंट नंबर फाइव ये है, पॉइंट नंबर फोर ये है, पॉइंट नंबर थ्री ये है। वापस मैं बता रहा हूँ जरा। पॉइंट नंबर वन ये है धातु रूप। पॉइंट नंबर टू यानी कि वर्तमान काल, ये मिल गया आपको। पॉइंट नंबर थ्री यानी कि परस्मै पद के प्रत्यय है, तो ये हमें मिलता है। पॉइंट नंबर फोर यानी कि हम इस रूप को समझा रहे हैं तो अन्य पुरुष से हमारा। और जो लास्ट पॉइंट है वह वचन, एक वचन।
पठती रूप हम समझाते हैं तो धातु रूप पठ है, वर्तमान काल, परस्मय पद, अन्य पुरुष, एक वचन। सपोज़ इसी तरह से मुझे अगर ये रूप समझाना है तो कुछ ऐसा होता है, पठंती रूप समझाना है तो मैं कहूँगा पठ धातु, वर्तमान काल, परस्मय पद, अन्य पुरुष, बहुवचन। अगर मुझे पठतः रूप समझाना है, पठतः, तो मैं कहूँगा पठ धातु, वर्तमान काल, परस्मय पद, मध्यम पुरुष, द्विवचन। अब हम आत्मनेपद पर जाते हैं तो यहाँ का टेबल भी आपके लिए तैयार है। अब जो आत्मनेपद के प्रत्यय है, मैं वापस आपको जरा याद करवा देता हूँ। ये दोनों के प्रत्यय है। मी वह मह सी थह थ ती तह अंति, आप उसी तरह से याद करेंगे। इसी तरह से आत्मनेपद के प्रत्यय है, ये वर्तमान काल आत्मनेपद के प्रत्यय है, तो उसको याद ऐसे करेंगे। ई वहे महे से इथे द्वे ते इते अंते। ई वहे महे से इथे द्वे ते इते अंते। फास्ट बोलते तो ऐसे होते, ई वहे महे से इथे द्वे ते इते अंते। समझ में नहीं आया, वापस बोल रहा हूँ। ई वहे महे से इथे द्वे ते इते अंते। अब जब हम उसका उपयोग करते हैं तो कैसे हो जाता है, जैसे लभ धातु है, लभ मैं आपको टेबल में बता रहा हूं, मगर इससे पहले थोड़ी सी जानकारी दे देता हूं। देखो, पहले यहां ई लिखा है, ई, इसके आगे हमें जो विकरण प्रत्यय है वो नहीं उपयोग करना। यहाँ कोई विकरण प्रत्यय नहीं, सीधा ई वॉवल है वही विकरण प्रत्यय बन जाता है और बेसिक सफिक्स भी बन जाता है। तो कोई भी रूप आता है तो ये ई का मात्र हो जाता है। जैसे शब्द है लभ, तो लभ ब है उस पर मात्र हो जाता है तो लभे बन जाता है, ठीक है। जैसे भव है, भव तो भवे। जैसे शब्द है आ, मिल तो मिले। इसी तरह से शब्द है भास तो भासे हो जाता है, रम तो रमे हो जाता है, वंद मूल धातु रूप वंद है तो वंदे हो जाता है, और शुभ है तो सुबह हो जाता है। I hope सीधा मात्र लास्ट लेटर पर रूट फॉर्म का जो लास्ट लेटर है उस पर मात्र बन जाती, और बाकी का जो है वहाँ आप आ लगाएंगे, यानी कि उत्तम पुरुष द्विवचन में आप विकरण प्रत्यय आ लगाएंगे और बहुवचन में भी आ लगाएंगे। अब समझते हैं उसका, उस टेबल के माध्यम से उसको समझने की कोशिश करेंगे। अब इससे पहले ये जो मध्यम पुरुष है और अन्य पुरुष, इसमें हम आ नहीं लगाएंगे, ठीक है, सीधे हम प्रत्यय लगाते, सीधे प्रत्यय समझते हैं टेबल का उपयोग करके। टेबल रेडीमेड है तो ये टेबल है, इसमें लभ धातु है। धातु क्या है? लभ। देखिए भ के नीचे हलंत आया है, गण कौन सा है? पहला गण, ठीक है, उसकी निशानी क्या है? अ। और यहां लिखा है वर्तमान काल आत्मनेपद, ठीक है। अब लभ धातु है तो हमने ई का उपयोग किया तो क्या हुआ? लभे हुआ, ठीक है। उसके बाद उत्तम पुरुष द्विवचन, उसका बेसिक सफिक्स यानी कि मूल प्रत्यय वहे है वहे, और यहाँ धातु क्या है? लब। उन बीच के अंदर, वो दोनों के बीच के अंदर हमें विकरण प्रत्यय आ रखना है। तो जब भी हम विकरण प्रत्यय आ रखते हैं तो उसका मात्रा हो जाता है। तो यहाँ जो लभ धातु था, लभ, तो उसका हो गया लभा, और उसके पीछे हम बेसिक सफिक्स रखते हैं वहे, तो कुछ ऐसा हुआ लभा वहे। વર્તમાન કાળમાં મૂળ ધાતુનો ઉપયોગ કરીને જ્યારે પણ આપણે રૂપ બનાવીએ છીએ ત્યારે ત્રણ બાબતોનું ધ્યાન રાખવાનું છે: ધાતુ રૂપ, વિકરણ પ્રત્યય અને બેઝિક પ્રત્યય. તો અહીંયા उत्तम पुरुष द्विवचन के अंदर लभ वो मूल धातु है, आ वह क्या है? विकरण प्रत्यय, और वह है वह बेसिक प्रत्यय, बेसिक सफिक्स यानी कि मूल प्रत्यय। तो रूप ऐसा हुआ लभावह। उसी तरह से उत्तम पुरुष बहुवचन के अंदर लभ प्लस आ प्लस महे, तो हमारा रूप हुआ लभा महे। महे क्या है? बेसिक सफिक्स, मूल प्रत्यय, ठीक है। इसमें हमने आ विकरण प्रत्यय का उपयोग किया है। अब हम जाते मध्यम पुरुष एक वचन। मध्यम पुरुष एक वचन, मध्यम पुरुष एक वचन का जो प्रत्यय है आत्मनेपद का वह है से। तो हमने सीधा प्रत्यय लगाया, देखो से, मगर उसके पहले हमने अ लगाया। अ लगाने से जो हलंत है, हलंत वो निकल गया है। किसके नीचे छे? लब के नीचे छे। यहाँ लब जो था उसके नीचे हलंत था, वो निकल गया। देखो लब, और सीधा बेसिक सफिक्स लगा दिया से, लब से, ठीक है। उसके बाद मध्यम पुरुष द्विवचन का प्रत्यय है ई थे, ई थे। अब मैंने बताया था ई का क्या हो जाता है? मात्र हो जाती है, ठीक है। ई का मात्र हो जाती, तो यहां बना लभे थे, लब ब के ऊपर मात्रा, और हमारा जो प्रत्यय था इथे, उसका ऐसा हो गया लभे थे। नेक्स्ट वन लभद्वे, हमारा प्रत्यय है द्वे, तो सीधा जुट गया है लब के साथ, हलंत निकल गया लभद्वे, ठीक है। प्रत्यय ऐसे है से इथे द्वे, तो उन पर से बना लब से लभे थे लभद्वे। अन्य पुरुष एक वचन, प्रत्यय है ते, सीधा लग गया लभते, ठीक है। विकरण प्रत्यय रखा है हमने अ, इसीलिए हलंत निकल गया। अन्य पुरुष द्विवचन, प्रत्यय है इते, अब ई आया है तो मात्र हो जाएगी, तो बना है लभेते। अन्य पुरुष बहुवचन का प्रत्यय है अंते, तो रूप हुआ लभंते, ठीक है। अब इसी रूप को समझने की कोशिश करते पांच बाबतों का ध्यान रखते हुए। कौन सी पांच बाबत? धातु रूप, धातु रूप, काल, पद, पुरुष, वचन।
लभे को समझने की कोशिश करते हैं। तो पहले हम सफिक्स को निकाल देंगे तो हमको मिलता है लभ, ठीक है, लभ धातु, ठीक। कौन सा काल है? तो वर्तमान काल। कौन सा पद है? तो कि भाई आत्मनेपद। पहले हमें मिला लब, पॉइंट नंबर वन, दूसरा हमको मिला काल, पॉइंट नंबर टू, तीसरा आत्मनेपद हमें पॉइंट नंबर थ्री मिला। अब पॉइंट नंबर फोर यानी पर्सन, पुरुष कौन सा है? उत्तम पुरुष। और वचन कौन सा है? एक वचन। तो वापस समझने की कोशिश करते हैं। लब धातु, क्लियर, वर्तमान काल, आत्मनेपद, उत्तम पुरुष, एक वचन। अब किसी भी रूप को हम ले लेते हैं, ये रूप को लेते हैं, जैसे ये लभते, तो लभ धातु, वर्तमान काल, आत्मनेपद, अन्य पुरुष, एक वचन। उसी तरह से हम इसको लेते हैं लभन्ते, तो लभ धातु, वर्तमान काल, आत्मनेपद, अन्य पुरुष, बहुवचन। समझ में आ गई होती बात। चलो इसको हम लेते हैं वापस में बता रहा हूँ, इसको दोनों इसको लेते हैं, लभे थे, तो लभ धातु, वर्तमान काल, आत्मनेपद, मध्यम पुरुष, द्विवचन। ये समझ में आपको तभी आएंगे जब आपको इनके प्रत्यय आएंगे। तो ये दोनों का टेबल बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है, you have to do by heart. अब हम भविष्य काल पर जाते हैं क्योंकि उसी के आधारित भविष्य काल के प्रत्यय है। मैं आपको जो वर्तमान काल के प्रत्यय है उस पर वापस ले जाता हूं। ये वर्तमान काल के प्रत्यय है। अब वर्तमान काल के प्रत्यय के आगे जब भी हम श लगाते हैं, श, तो कुछ ऐसा होता है, श ये ये लगाना है, तो आपके भविष्य काल के प्रत्यय मिल जाएंगे। फ्यूचर टेंस परस्मै पद, तो कुछ ऐसा होता है श, ठीक है। यहाँ हम ध्यान रखेंगे अब श लगाने से क्या होता है। तो पहले ये हम श लगाते हैं और यहाँ हमारा जो विकरण प्रत्यय है वह है आ, ठीक है। उसमें हम इस प्रत्यय को लगाते हैं मी, तो हमारा कुछ रूप ऐसा होता है श्यामी, श्यामी, ठीक है। उसके बाद होता है श्यावह, श्यामः। उत्तम पुरुष एक वचन, द्विवचन और बहुवचन के प्रत्यय है भविष्य काल में, परस्मै पद में। श्यामी, श्यावह, श्यामः। अब मध्यम पुरुष की बात करते हैं। सीधा श लगाना हमें, तो यहाँ होता है श सी, क्योंकि हमारा जो विकरण प्रत्यय है अ है, अ, तो यहाँ सीधा प्रत्यय लगता है। श सी, शथ, शथ। अन्य पुरुष एक वचन, द्विवचन, बहुवचन, तो ऐसे होते हैं शति, शतः, शंति। वापस मैं बता रहा हूँ भविष्य काल के प्रत्यय, और आपके व्हाट्सएप ग्रुप के अंदर भी लिख के मैं आपको ये प्रत्यय का टेबल दे दूंगा, क्योंकि आपकी टेक्स्ट बुक के अंदर भविष्य काल के परस्मै पद और आत्मने पद के प्रत्यय दिए नहीं गए, तो वह मैं लिख के आपको व्हाट्सएप ग्रुप में अवश्य भेजूंगा, वो आप देखेंगे। प्रत्यय कुछ ऐसे है: श्यामी, श्यावः, श्यामः, श्यसि, श्यथः, श्यथ, श्यति, श्यतः, श्यन्ति। और उसी तरह आत्मनेपद के होते हैं श्ये, श्यावहे, श्यामहे। वापस बोल रहा हूं, शे, ई का मात्र हो जाता है, जो श है उस पर मात्र, शे, श्यावहे, श्यामहे, स्यसे, स्येथे, श्यद्वे, श्यते, श्येते, श्यन्ते। वापस बोल रहा हूं, उत्तम पुरुष एक वचन, द्विवचन, बहुवचन। श्ये, श्यावहे, श्यामहे। मध्यम पुरुष स्यसे, स्येथे, श्यद्वे। अन्य पुरुष एक वचन, श्यते, द्विवचन, श्येते, अनबहुवचन, श्यन्ते। Using this Pratyay, let we make रूप।
तो सीधा भविष्य काल के ऊपर ले जाता हूँ, बाद में हम भूतकाल को देखेंगे। ये है, ठीक है। अब यहाँ एक पॉइंट और है जो यहाँ दिया गया है कि फॉर ऑल गण एफिक्स यानी श इज एडेड। यहाँ एफिक्स क्या है? श इज एडेड। फॉर एग्जाम्पल पा रूट फॉर्म है, फिर श है, फिर ती है, तो पाश्यति बनता है। मगर पॉइंट नंबर टू में for some roots before the affix श, यानी जो विकरण प्रत्यय आप श लगाते हैं, ठीक है, उसके आगे ई लगता है, तो कुछ ऐसा हो जाता है गम, उसके बाद ई, उसके बाद श, उसके बाद ती, तो रूप ऐसा बनता है गमिष्यति। अब जब भी आप ई लगाते हैं तो ये हमारा विकरण प्रत्यय है श, मगर जिस रूप के अंदर आप ई लगाते हैं तब ये जो स है वह रूप के अंदर ये आधा स हो जाता है, जो आपने यहाँ देखा। रिमेंबरिंग पॉइंट है, ई लगाते हैं तो ये जो स है वह षटकोण का स हो जाता है, ससलानो स छे ये श हो जाता है आधा। मगर यहाँ हमने इसके अंदर आप देखेंगे तो इसके अंदर हमने ई नहीं लगाया है, इसलिए ये श का यही श रहा है, स का स ही रहा है, श नहीं हुआ, ये नहीं हुआ है, ये ध्यान, रिमेंबरिंग पॉइंट है, ठीक है। अब हम आगे जाते हैं, इसीलिए आप टेक्स्ट बुक के अंदर इसके नीचे अंडरलाइन करेंगे, whenever sh is added before e then sh becomes sh. Look at the verb use above, यानी कि ये जो वर्ब ऊपर उपयोग किए हैं इसमें ये श हो गया, ठीक है, इसमें भी श हो गया, मगर यहाँ नहीं हुआ क्योंकि यहाँ ई नहीं लगाया है। आगे जाते हैं, अब उसी पर से रूप हुए हैं। देखो धातु क्या है, पठ धातु है।
हम पठ धातु को ही ले रहे। अब पठ धातु के अंदर हमने ई लगाया है। जो विकरण प्रत्यय श था उसके आगे क्या लगाया? ई लगाया, तो उसकी ई की रस्वई हो जाती है। जो ये पठ था, ये पठ, उसकी ये हो गया रसवई, ठीक है, पठी हो गया। उसके बाद हमने ई लगाया है तो ये श का उपयोग करे हैं, ये श, ठीक है। और फिर हमें आमी प्रत्यय लगाया, आ लगाया तो ये हो गया, और उसके बाद ये बेसिक सफिक्स, तो रूप हुआ पठिष्यामि। पठ वत्ता ई वत्ता श वत्ता आमी, so the verb is पठिष्यामि। Clear? Similarly पठिष्यावह, देखो हमारा हमारा जो सफिक्स है वह यही है, श्यामी, श्यावह, श्यामः, ठीक है, सीधा मिल जाएगा आपको। शसी, शथः, शथ, शति, शतः, शंति, ये बेसिक सफिक्स आपको मिल गए। वापस मैं रिपीट कर रहा हूं, श्यामी, श्यावह, श्यामः, स्यसी, शथ, थः विसर्ग है, मध्यम पुरुष द्विवचन के अंदर विसर्ग है, मध्यम पुरुष बहुवचन के अंदर विसर्ग नहीं है। शथ, अन्य पुरुष एक वचन, शति प्रत्यय है। उसके बाद शतः हैविंग विसर्ग, त के पीछे विसर्ग है, यानी कि द्विवचन के अंदर विसर्ग आता है सभी प्रत्यय के साथ, ठीक है। और लास्ट में है अन्य पुरुष बहुवचन शंति। अब मुझे इस रूप को समझाना है, पांच बाबत का ध्यान रखेंगे, ठीक है। इस रूप को मैं समझाता हूँ। पहला रूप है हमारा, इसको मैं लेता हूँ, ठीक है, पठिष्यति, इस रूप को मुझे समझाना है। तो मैं यहाँ से विकरण प्रत्यय बेसिक सफिक्स को दूर करता हूँ तो मुझे रूप मिलता है पठ, यानी कि इष्यति, इसको मैं हटा दिया, मुझे क्या मिला? धातु रूप पठ। पॉइंट नंबर टू, कालह, कौन सा काल है? भविष्य काल, ठीक है।
अब पॉइंट नंबर थ्री, पदम। पदम में दो ही आपको याद रखना है, परस्मय पद या आत्मनेपद। ये परस्मय पद के प्रत्यय है तो पद में हम लिखेंगे परस्मय पद। पॉइंट नंबर फोर, पुरुष। कौन सा पुरुष है? अन्य पुरुष। ठीक है, और वचन कौन सा है? एक वचन, क्योंकि ये प्रत्यय ती जो प्रत्यय है वो अन्य पुरुष एक वचन का है। ठीक है, वापस मैं बोल रहा हूँ, पठ धातु, भविष्यकाल, परस्मय पद, अन्य पुरुष, एक वचन। हमने कौन से रूप को समझाया? पठिष्यति। कोई एक और रूप लेते हैं, रूप लेते हैं पठिष्यामः। इसमें इस रूप को मुझे समझाना है, तो मेरे साथ आप भी गुनगुनाइए। धातु रूप कौन सा है? पठ। काल कौन सा है? भविष्य काल। पदम कौन सा है? परस्मय पद। पुरुष कौन सा है? उत्तम पुरुष। और वचनम कौन सा है? बहुवचनम। ठीक है, कौन सा रूप हमने देखा? पठिष्यामः। इसी तरह आप इसमें से कोई भी रूप को समझा सकते हैं। अब मैं आत्मनेपद में जाता हूँ। यहाँ आत्मनेपद के रेडीमेड टेबल आपको दिया है। अगर मुझे इसमें से कोई एक को समझाना है तो मैं कहूँगा धातु कौन सा है, आगे लेता हूँ लब को, अब छोड़ो, और उसी तरह नर्तिष्यामि, हाँ इसको लेता हूँ। ठीक है, मिलिष्ये, धातु कौन सा है? मिल। इसी को मुझे समझाना है। आत्मनेपद है, हाँ आत्मनेपद के प्रत्यय है, वापस मैं बता देता हूँ, मैं लिख के भी आपको भेजूंगा। शे, श्यावहे, श्याम है, मध्य पुरुष एक वचन, श्य से, शे थे, श्यद्वे, श्यते, श्येते, श्यन्ते। अब थोड़ी सी अंडरलाइन करते हैं तो भी आपको पता चलेगा कौन से प्रत्यय है। शे, श्यावहे, श्याम है, प्रत्यय मिल जाते हैं सिर्फ से, श्यावहे, श्याम है। यहां से प्रत्यय मिलता है आपको श्य से, थे। यहाँ से मिलता है आपको शे थे, वही के वही प्रत्यय है जो मैं अंडरलाइन कर रहा हूँ। श्यद्वे ये प्रत्यय मिल रहा है आपको, बेसिक सफिक्स। यहाँ से मिलता है आपको श्यते, यहाँ से मिल रहा है आपको श्येते, और लास्ट में मिल रहा है आपको श्यंते। थोड़ा सा मैं ऊपर ले जाता हूँ, वापस मैं कर रहा हूँ अंडरलाइन, क्योंकि यहाँ कलर का उपयोग करने की आदत नहीं है, इसीलिए श्य शे श्यावहे श्यामहे श्यसे श्येथे श्येद्वे श्येते श्येन्ते श्यन्ते श्येते श्यन्ते, यानी श से आप उठाएँगे तो तुरंत आपको प्रत्यय मिलता है। ठीक है, यहाँ से भी देखिए ईश्यामी, य को निकाल दीजिए आप तो आपको प्रत्यय मिलेंगे। अब मुझे इस रूप को समझाना है, ठीक है, तो धातु रूप है यहाँ पहला पॉइंट मिल, कौन सा काल है? भविष्य काल, आत्मनेपद, अन्य पुरुष, एक वचन। अब मुझे इसको समझाना है, इसको तो मैं कहूँगा मिल धातु, भविष्यकाल, आत्मनेपद, अन्य पुरुष, बहुवचन। That's it in today's video. Now related to the past tense we see in the video number 3.